लेकिन सुख्षकों की कमी से चात्रों का भविश्य अधर में हैं कॉलेश में चप्रासी तक नहीं है ऐसे मैं कॉलेश को हाल बेहाल है और प्रिंसिपल ही चात्रों को घर बैटकर पढ़ने की चलाह दे रहे हैं चात्रों की बरिश्वानी को लेकर अब तक कोई समाधान सामने नहीं आया है खुश से पढ़ाई करना पड़ता है जिससे खुश से पढ़ाई तो हो जाता है लेकिन कोई डिफिकल्टी ज रहता है उसमें टीचर का मदद नहीं मिल पाता है जिससे वो चीज हमें समझ नहीं आता उसमें तो नौकरी भी मिलना मुश्कील है और टीचर लोग हमारे तो साय दो तीन रेगुलर सर बस है बाकी तो सब प्रावेट सर हैं पतता नहीं कैसे हो इसे में हम लोग करेंगी थोड़ा बहुत एक दो प्रेड हो पाता है लेकिन जो साइंस स्टूडेंट है उन लोग कर तो बिल्कुल भी नहीं हो पा रहा है अभी तक जो आने वाले टीचर ते अभी तक पता नहीं है खास का अब तक शासंद वारा नहीं भेजा गया है उसको दो बार पत्र लिखा जा चुका है मेरी योर से कि गेस्ट लेक्चर के लिए ब्याव सट ने ताकि पढ़ाई सुन कर सके है